नमस्कार, मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ Tomato sauce. अभी टमाटर का सीज़न चालू है, टमाटर बहुत ही सस्ते आ रहे हैं तो इस टाइम पे आप इस तरह से Tomato sauce बनाकर रख सकते हैं घर पर, बहुत ही कम खर्च में। तो इस तरह से Tomato sauce बनाने के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो सबसे पहले एक बर्तन में पानी गर्म करने के लिए रख देना है, आधा कप के करीब, और इसमें डालने हैं थोड़े से गरम मसाले। तो गरम मसालों में तीन इलायची, एक चम्मच जीरा, एक दालचीनी का टुकड़ा और थोड़े से चक्रफूल लिए हैं। चक्रफूल इस तरह टूटे हुए हैं, इसलिए चार पाँच लिए हैं। और इसे उबाल लेना है दो मिनट तक, फिर इस पानी को छान लेना है। ये मसाले अलग कर लेने हैं। ये मसाले आप सब्जी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, Tomato sauce के लिए सिर्फ इसका पानी इस्तेमाल करेंगे हम। तो इस तरह से ये पानी छान कर रख लें। अब लेना है टमाटर। तो ये दो किलो टमाटर लिया है मैंने। टमाटर को पहले धो लेना है अच्छे से, फिर इसे थाली में अलग से निकाल लें। तो इस तरह से टमाटर को निकाल लिया है, फिर इसे कट कर लेंगे। तो टमाटर को चार टुकड़ों में कट कर लेना है। तो ये देखिए अभी इस तरह से टमाटर को चार टुकड़ों में कट कर लिया है। ये देसी टमाटर हैं जो कि अभी आ रहे हैं इस सीज़न में। तो अब लेना है एक कढ़ाई और ये कढ़ाई में टमाटर को पकने के लिए डाल देना है। इसमें कोई पानी नहीं डालेंगे हम। जो हमने गरम मसाले का पानी तैयार किया है वो इसमें डालेंगे। तो ये देखिए, ये जो गरम मसाले का पानी तैयार किया है वो इसमें डाल देना है और टमाटर को पकने देना है। टमाटर से बहुत सारा पानी निकलता है तो ये अपने पानी में ही पक जाएगा अच्छे से। तो ये देखिए, अभी टमाटर से पानी निकलना शुरू हो चुका है। फिर इसमें डाल देना है अदरक। तो ये दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, इसे इस तरह से काट के टमाटर में डाल देना है। मैं इसमें प्याज और लहसुन का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। तो ये देखिए, टमाटर से पानी निकलना शुरू हो चुका है। इसे हमें पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर ढककर पका लेना है। पाँच मिनट के बाद इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे इसे ठंडा करने के बाद। तो अभी ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं इसे पकते हुए। पाँच मिनट में ही ये अच्छे से पक चुका है। इस टाइम पे गैस की फ्लेम बंद कर देना है और इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। और जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए तब इसका पेस्ट तैयार कर लेना है मिक्सर जार में डालकर और इसे छान लेना है छलनी की सहायता से। तो अब ये देखिए इसका पेस्ट तैयार कर लिया है मैंने और इसे छान भी लिया है। अब इसे फिर से पकाना है। तो इसे पकाने के लिए वही कढ़ाई यूज़ करेंगे हम। तो कढ़ाई को एक बार धो लिया है और ये कढ़ाई गैस पर रख देना है और फिर जो टमाटर का पेस्ट तैयार किया है वो इसमें डाल देना है और इसे अच्छे से गाढ़ी होने तक पकाना है। अब ये टमाटर का पेस्ट डाल दिया कढ़ाई में। अब इसमें डालना है नमक। तो ये एक चम्मच नमक लिया है बड़े चम्मच से और इसमें डालना है मिर्ची पाउडर। हमने इसमें लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है इसलिए मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं। तो मिर्ची पाउडर भी एक चम्मच डाल देना है और इसमें डालना है शक्कर। तो ये जिस कटोरी से ये शक्कर लिया है उस कटोरी से मैंने इसमें दो कटोरी शक्कर डाल देना है। तो अभी इस, इन सभी चीज़ों को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे हाई फ्लेम पर पकने देना है।
तो इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स करें और इसे हाई फ्लेम पर पकने दें। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और साथ में इसमें डाल देना है सेंधा नमक। अगर आपके पास काला नमक हो तो आप इसमें डाल सकते हैं। ये उपवास वाला नमक है, ये मैं इसमें डाल रही हूँ। ये भी एक चम्मच ही डाला है इसमें और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये Tomato sauce को हाई फ्लेम पर पकने देना है और बीच बीच में इसे चम्मच से चलाते रहें। तो अब ये देखिए पकने के बाद इसका कलर भी चेंज हो चुका है। इसका कलर चेंज होने लगेगा, बहुत ही अच्छा कलर आएगा इसका। इस तरह से बीच बीच में चम्मच से इसे चलाते रहना है ताकि ये तले को चिपके ना और जल्दी से sauce बनकर तैयार हो जाए। वैसे तो Tomato sauce में sirka भी डाला जाता है, पर मेरे पास sirka नहीं है। सिरके की जगह पर मैंने आम की कैरी को भिगा कर रख दिया था। जो आम की कैरी हम सुखा कर रखते हैं, वो कैरी को मैंने भिगा कर रख दिया था एक कटोरी में और फिर उसका पानी इसमें डाल देंगे हम। तो इस पानी को इस तरह से छान कर इसमें डाल दें। ये आधा कप पानी में इसे भिगा कर रखा था और इससे ये आम की कैरी का पानी डालने के बाद इसे और अच्छे से पकाना है। sirka डालने से इसे हम ज़्यादा दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। अगर आपके पास sirka हो तो आप इसमें sirka डालें एक कप। मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने आम की कैरी का पानी डाला है इसमें। तो इसे आप फ्रिज में पंद्रह दिन तक तो स्टोर कर ही सकते हैं। तो इस तरह से Tomato sauce आसानी से घर पर बना सकते हैं आप। तो अब ये देखिए Tomato sauce अच्छे से पक चुका है। अब इसे चेक कर लेंगे। तो चेक करने के लिए एक प्लेट लेना है और उस पर ये Tomato sauce डालना है इस तरह से और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देना है। ठंडा होने के बाद आप इस तरह से प्लेट को टेढ़ा करिए और देखिए कि Tomato sauce कितनी तेज़ी से गिरता है। तो अब ये देख सकते हैं Tomato sauce बहुत ही धीरे धीरे गिर रहा है। इसका मतलब Tomato sauce अच्छे से तैयार हो चुका है। तो इस टाइम पर गैस की फ्लेम बंद कर देनी है। तो ये देखिए कितना अच्छा Tomato sauce बनकर तैयार हुआ है, बहुत ही परफेक्ट। इसे पकने में लगभग पंद्रह मिनट का समय लगा है। इसे हाई फ्लेम पर ही पकाया है मैंने। आप देख सकते हैं प्लेट का Tomato sauce बिल्कुल भी गिर नहीं रहा है, ये अच्छे से जम चुका है। तो कितना अच्छा Tomato sauce बनकर तैयार हुआ है। और इसे अच्छे से ठंडा होने देना है। फिर एक डिब्बे में भर कर रख दे इसे फ्रिज में। ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.